Hello everyone, nootan's world DMK में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आप सबों के लिए दर्द निवारक नुस्खा लेके आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड, चाहे जैसा भी दर्द हो, चाहे वो जोड़ों का दर्द हो, घुटने का दर्द हो, कंधे की दर्द हो, कलाई में दर्द हो, कमर में दर्द हो या फिर सिर का दर्द हो, हाथ पैर किसी किसी की उंगलियां टेढ़ी हो जाती है उसमें दर्द होने लगती है, मांसपेशियों में दर्द होने लगती है, माइग्रेन की दर्द होने लगती है या फिर घुटनों के गैप होने की प्रॉब्लम के कारण दर्द होने लगती है। चाहे किसी भी तरह की दर्द की समस्या हो, ये सभी दर्द को बहुत ही आसानी से ख़त्म करने का ताकत रखती है। और ये हंड्रेड परसेंट न्यू नुस्खा है, नया नुस्खा है, पूरे यूट्यूब में आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये बहुत जल्दी वर्क करती है, बहुत ज़बरदस्त ताकत रखती है दर्द को ख़त्म करने का। आजकल के खराब खान पान की वजह से या फिर प्रदूषण की वजह से हर एक पाँच में से एक व्यक्ति को तो जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द और हड्डियों का दर्द होता ही होता है। पहले तो ये परेशानी सिर्फ बूढ़े व्यक्तियों में पाई जाती थी, लेकिन अब ये प्रॉब्लम जवान लोगों में भी देखी जा रही है और बच्चे में भी देखी जा रही है। तो ये बहुत ही ज़ोरों से बढ़ते जा रही है। तो यदि हम लोग थोड़ा सा कुछ उपाय करना स्टार्ट कर दें तो ये ना तो बच्चों में आएगी और ना ही जवानों में होगी। और और बुढ़ापे तक भी, चाहे नब्बे साल सौ साल तक भी आपको कभी भी जोड़ों और घुटनों का दर्द कभी नहीं सताएगा। आप बुढ़ापे तक भी हर समय दौड़ते चलते फिरते रहेंगे, कभी भी आपको कमर में दर्द नहीं होगी। ये छोटा सा उपाय आप कर लें और देखिए इसके चमत्कारी फ़ायदे। आपको ये बहुत जल्दी वर्क करती है, बहुत ज़बरदस्त है और मैंने भी अपने फैमिली में ये आजमाया हुआ है, तब मैं इसका रिज़ल्ट देख के आज मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले आपको सौंठ लेना होगा। जी हाँ फ्रेंड, जो अदरक को सुखा करके उसका पाउडर बनाया जाता है वो सौंठ की पाउडर होती है। ये देखिए मैंने तैयार किया है, अदरक को सुखा लिया है घर में ही और इसका पाउडर मैंने रेडी कर लिया। आपको ये मार्केट में भी बहुत ही आसानी से मिल जाएगी सौंठ के पाउडर। तो ये आपको सौंठ का पाउडर लेना है। अब लेना है आपको एक खजूर, बस एक खजूर आपको लेना है और एक खजूर को के अंदर में आपको एक चीरा लगाना है। ये देखिए इस तरह से, जैसे मैं यहाँ चीरा लगा रही हूँ। एक खजूर को आप अच्छे से पहले धो लीजिए और बीच से आपको एक चीरा लगा देना है और उसके बीज को आप हटा लीजिए इस तरह से। देखिए जैसे मैं यहाँ कर रही हूँ, तो बीज को आपको हटा लेना है। अब यहाँ पे इसी चीरे के अंदर में आपको सिर्फ दो चुटकी अजवाइन डालना है। दो ग्राम यानी दो चुटकी आप अजवाइन ले लीजिए, दो चुटकी आपको सौंठ का पाउडर डालना है। जो सौंठ का पाउडर मैंने अभी तुरंत तैयार किया है तो वो वाला सौंठ का पाउडर ले लीजिए या फिर आप मार्केट से भी मंगा के ले सकते हैं। तो ये दोनों ही चीज़ों को मैंने खजूर के अंदर डाल दिया है। अब इसे इस खजूर को आपको बांधना, कोई भी धागा आप ले लीजिए, उससे आपको इसे बांध लेना है। अच्छे से इसे आपको बांध लेना इस तरह से देखिए फ्रेंड, जैसे मैं यहाँ बांध ले रही हूँ। और अब और अब यहाँ पे 200 मिलीलीटर दूध लेना है। तो ये दूध को मैंने एक पैन में डाल लिया और इसे लो फ्लेम में हमें पकाना स्टार्ट करना है। और ये जब दूध हल्का सा गर्म हो जाए तो इस तरह से देखिए फ्रेंड, जब ये दूध हल्का सा गर्म हो जाए तब इसमें ये जो मैंने खजूर के अंदर जो अजवाइन और सोंठ के पाउडर को डाला है, वो वो वाला खजूर आपको सिर्फ एक खजूर ही आपको लेना है और इसे आपको दूध में अच्छे से उबाल लेना है। और इसे करीब पाँच से सात मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम में आपको उबालना है। इस तरह से देखिए फ्रेंड, इसे अच्छे से उबाल लीजिए। ये इतनी ज़बरदस्त ताकत देगी कि ये आपकी सभी तरह की कमजोरियों को दूर करने के साथ साथ आपकी जोड़ों और हड्डियों का दर्द को दूर करने में बहुत ही हेल्प करती है। इसके साथ ही साथ यदि आपको घुटने में गैप की प्रॉब्लम है वो भी दूर करती है। बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं फ्रेंड। इसका सेवन यदि आप करते रहेंगे तो आपको कभी भी बुढ़ापे तक भी कभी भी आपको जोड़ों और हड्डियों का दर्द नहीं होगा। आपको रोज़ इसका सेवन नहीं करना है। मैं आपको सब उपाय तरीका बता दूंगी आगे कि इसका सेवन किस तरह करना है। पहले मैं इसे अच्छे से रेडी कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, इसे अच्छे से मैंने उबाल लिया है, पाँच से सात मिनट हो चुकी है, रेडी है अब ये रेमेडी। तो अब इसे एक कप में मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ।
इस
पहले हल्का गुनगुना आपको इसका सेवन करना है। और ये जो मैं इसमें ट्रांसफ़र कर ली हूँ, अब जो ये खजूर अंदर में पका है, ये खजूर को आपको चबा चबा के खा लेना है।
इस में
इससे इसे खाने से पहले जो आपने धागा बांधा है उसे आपको हटा लेना है और ये खजूर को अच्छे से आपको खा लेना है चबा चबा के, और उसके बाद ये दूध को आपको पी लेना है। बस इतना सा आपको काम करना है। सुबह शाम यदि आपको बहुत ज़्यादा दर्द है तो सुबह शाम एक एक खजूर इस तरह से, जैसे सुबह में एक खजूर दूध के साथ उबाल लिए, रात शाम में एक खजूर दूध के साथ उबाल लिए, इस तरह से करके आप कंटिन्यू सुबह शाम पंद्रह दिन पीजिए। यदि आपको दर्द नहीं भी है तो आप दिन भर में एक बार कभी भी पी सकते हैं खाना खाने के बाद। तो ऐसा आप जब आप करेंगे तो आप देखेंगे आपकी हड्डियों का दर्द दो से तीन दिन के अंदर अंदर कम होने लगी है। और आप कंटिन्यू इसका पंद्रह दिन इस्तेमाल कीजिए, फिर पंद्रह दिन छोड़ दीजिए, फिर पंद्रह दिन इस्तेमाल कीजिए, फिर पंद्रह दिन छोड़ दीजिए, बस इतना ही आपको करना है। उसके बाद देखिए आपकी हड्डियों का दर्द ये हमेशा के लिए गायब कर देगी। बस एक खजूर आपको सुबह शाम आपको डेली यूज़ करना है। इसी तरह दूध में उबाल के और खजूर के अंदर आपको सौंठ का पाउडर और अजवाइन डाल देना है। और अब देखिए आपकी हड्डियों और जोड़ों का दर्द, चाहे कहीं भी दर्द हो, मांसपेशियों का दर्द हो, माइग्रेन की प्रॉब्लम हो, सिर में बहुत दर्द रहता है या फिर कमर के दर्द से आप परेशान रहते हैं, घुटने में गैप हो गई है, उंगलियों में, हाथ पैर की उंगलियों में दर्द उठ गई है, कंधों में या फिर कलाइयों में दर्द रहती है, शरीर के किसी भी हिस्से में आपको दर्द की शिकायत है, वो दर्द को ये बहुत ही आसानी से दूर करेगा। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये आपको ताकत भी प्रदान करेगी।
शरीर की किसी भी तरह की कमजोरी हो उसे ये दूर करने में बहुत हेल्प करती है और हड्डियों में ताकत प्रदान करती है। आपको 90 साल तक भी कभी कैल्शियम की कमी महसूस नहीं होने देगी, कभी भी आपको दर्द महसूस नहीं होने देगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए फ्रेंड, अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा ताकि मेरी मोटिवेशन अप रहे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। Stay safe and stay healthy.